Hello everyone, welcome back to this channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ Math की Practice worksheet share कर रही हूँ। अगर आपके बच्चे पाँच से छः साल की एज में तो आप इस तरह की Practice worksheets बनाकर बच्चों को सॉल्व करने के लिए दे सकते हैं, जिससे बच्चों की अच्छे से प्रैक्टिस होती रहे। Here is first question, colour the smallest number blue and the greatest number red. यहाँ पर कुछ नंबर लिखे हुए हैं जैसे 24, 32, 16, 45। तो इनमें से स्मॉलेस्ट नंबर को फाइंड करना है एंड उस पर ब्लू कलर करना है एंड ग्रेटेस्ट नंबर पर रेड कलर करना है। तो आप इस तरह से बच्चों को करने के लिए दे सकते हैं। बिग एंड स्मॉल नंबर्स बच्चे इजीली फाइंड कर लेते हैं, बट अगर थ्री टू फोर नंबर्स लिखे हैं एंड उनमें ग्रेटेस्ट नंबर या स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना है तो बच्चों के लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है। तो आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। जैसे यहाँ पर नंबर लिखा है 28, 82, 78, 87। तो इसमें स्मॉलेस्ट नंबर बच्चों को फाइंड करना है एंड ग्रेटेस्ट नंबर फाइंड करना है और उसे कलर करना है। तो आप इस तरह से बच्चों को नंबर्स लिखकर प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, write the numbers in increasing order. यहाँ पर कुछ नंबर लिखे हुए हैं जैसे 27, 38, 15, 24। इन नंबर्स को यहाँ पर इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है। इंक्रीजिंग ऑर्डर को असेंडिंग ऑर्डर भी कहते हैं। तो आप बच्चे को ये समझा सकते हैं, क्योंकि अगर बच्चे ने एक बार इंक्रीजिंग ऑर्डर से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व किए हैं एंड अगर आपने वहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर लिख दिया तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप इस तरह से बच्चों को समझा सकते हैं increasing order and ascending order दोनों सेम ही होते हैं। एंड सेम यहाँ पर जैसे लिखा है decreasing order, write the numbers in decreasing order. So decreasing order and descending order same होते हैं। इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमें स्मॉल टू बिग नंबर की तरफ मूव करना होता है। जैसे यहाँ लिखा है 27, 38, 15, 24। तो यहाँ पर स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है, 15। तो पहले लिखना है 15, after then 24, then 27, after then 38। तो इस तरह से स्मॉल टू बिगेस्ट नंबर की तरफ हमें मूव करना होता है इंक्रीजिंग ऑर्डर में या असेंडिंग ऑर्डर में। एंड डिक्रीजिंग ऑर्डर में बिग टू स्मॉल नंबर की तरफ मूव करते हैं। जैसे यहाँ लिखा है 43, 34, 14, 41। तो यहाँ पर बिगेस्ट नंबर कौन सा है, 43। तो यहाँ लिखना है पहले 43, then 41, then 34 and then 14। तो इस तरह से big number to small number की तरफ मूव करना होता है। तो आप इस तरह से बच्चों को इंक्रीजिंग ऑर्डर, डिक्रीजिंग ऑर्डर या असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर से रिलेटेड क्वेश्चंस भी सॉल्व करने के लिए दे सकते हैं। Here is next question, how many ways can you colour three different circles. यहाँ पर मैंने कुछ सर्कल्स बनाकर दिए हुए हैं। यहाँ पर थ्री सर्कल्स पर कलर करना है, बट कोई भी set of the circles match नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पर कलर किया है first circle, fourth and fifth, but यहाँ पर है फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ, यहाँ पर है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। तो इस तरह से यहाँ पर कोई भी सेट ऑफ सर्कल मैच नहीं कर रहा है। तो ऐसे ही आप बच्चों को एक्टिविटी करने के लिए दे सकते हैं। बहुत ही अच्छी एक्टिविटी है एंड बच्चों की थिंकिंग पावर को इंक्रीज करती है। तो आप इस तरह की एक्टिविटी बच्चों की एक्टिविटी शीट्स में इंक्लूड कर सकते हैं। Here is the next question, write the words that fits. यहाँ पर थ्री ब्लॉक्स बने हैं, यहाँ पर लिखा है टू, यहाँ पर लिखा है फाइव। तो कौन सा नंबर इसमें फिट हो सकता है? जैसे T W O two, it has a three letters, तो यहाँ पर टू फिट होगा।
जैसे यहाँ पर अगेन कुछ ब्लॉक्स बने हुए हैं, यहाँ पे लिखा है सेवनटीन, यहाँ पे है एटीन, यहाँ पर एट ब्लॉक्स बने हैं। अगर हम इसमें सेवनटीन लिखेंगे तो S E V E N T E E N के लिए कोई स्पेस नहीं है, तो यहाँ पर सेवनटीन नहीं आएगा। तो हम यहाँ पर एटीन लिखेंगे, E I G H T E E N. तो इस तरह से आप ब्लॉक्स बनाकर उनमें नंबर लिखने के लिए दे सकते हैं। एंड सेम एक्टिविटी को आप बच्चों को नंबर स्पेलिंग्स लर्न कराने के लिए भी यूज कर सकते हैं। Here is the next question, fill in the blanks. यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स से रिलेटेड एक्टिविटी है। Nine is blank more than five, तो इसे आप इजीली बच्चों को समझा सकते हैं। आफ्टर फाइव आप काउंट करो जब तक कि नाइन नहीं आता। जैसे फाइव के बाद six, seven, eight and nine, तो नंबर आ गया four. So nine is four more than five. Same ऐसे ही five is blank more than two, two number से कितने नंबर हम आगे मूव करेंगे कि फाइव आएगा। So after two, three, four and five, तो number three, so here comes three. तो इस तरह से आप मोर नंबर वाले क्वेश्चंस बच्चों को सिखा सकते हैं। एंड यहाँ पर है sixteen is blank less than twenty five. Sixteen कितने नंबर लेस है ट्वेंटी फाइव से? या तो आप बच्चों को ट्वेंटी फाइव से बैकवर्ड काउंटिंग करने के लिए दे सकते हैं जब तक कि सिक्सटीन नहीं आता, या तो फिर आप सिक्सटीन से फॉरवर्ड काउंटिंग करने के लिए दे सकते हैं जब तक ट्वेंटी फाइव नहीं आता। दोनों ही तरह से आप बच्चों को सिखा सकते हैं। तो sixteen is nine less than twenty five. Same यहाँ भी है eight is blank less than fourteen. Eight कितने नंबर लेस है फोर्टीन से? सो यहाँ पर भी आप बच्चे को बैकवर्ड काउंटिंग सिखा सकते हैं या फॉरवर्ड काउंटिंग। जैसे आफ्टर एट अगर काउंट करना है तो nine, ten, eleven, twelve, thirteen and fourteen. So the number is six. तो eight is six less than fourteen. या फिर आप बैकवर्ड काउंटिंग भी करने के लिए दे सकते हैं, जैसे बिफोर फोर्टीन आपको काउंट करना है जब तक एट नहीं आता। फोर्टीन के बिफोर काउंट करना है thirteen, twelve, eleven, ten, nine and eight. So the number is six. So eight is six less than fourteen. तो दोनों ही तरह से आप बच्चों को फॉरवर्ड काउंटिंग या बैकवर्ड काउंटिंग करके इस तरह से सिखा सकते हैं। एंड इन क्वेश्चंस को आप बच्चों को ओरल प्रैक्टिस में भी करा सकते हैं। आप इस तरह से पहले लिखकर बच्चों को करने के लिए दें, जब बच्चों को समझ में आए आफ्टर देन आप बच्चों को यही क्वेश्चंस ओरल प्रैक्टिस में भी पूछ सकते हैं। जैसे nine is how many more than five, तो आप बच्चों को ये क्वेश्चन ओरली पूछ सकते हैं। सेम ऐसे ही sixteen is how many less than twenty five. तो इस तरह से आप बच्चों को ओरल क्वेश्चन पूछ सकते हैं एंड बच्चों को मैथ में और अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। मेंटल मैथ में आप इस तरह से ओरल प्रैक्टिस बच्चों को करा सकते हैं। Here is next question, match the patterns. यहाँ पर मैंने अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में कुछ पैटर्न्स लिखे हुए हैं एंड यहाँ पर भी मैंने कुछ फेस बनाए हुए हैं एंड वो भी पैटर्न्स में हैं। तो इन पैटर्न को मैच करना है। जैसे यहाँ पर है A B C A B C, so इसमें कोर पैटर्न हुआ ए बी सी, तो इसे हमें इधर फाइंड करना है कौन से faces A B C pattern से मैच करते हैं। जैसे here is A B and again same face आ गया, मतलब ये भी बी हुआ तो ये नहीं होगा। यहाँ पर है A B C but again C आ गया तो ये भी नहीं होगा।
अब यहाँ पर है A B C A B C, तो ये पैटर्न इससे मैच कर रहा है। अब यहाँ पर है A B B A B B, तो यहाँ पर है A B B A B B. तो इस तरह से बच्चों को पैटर्न से जो अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में पैटर्न लिखे हुए हैं एंड पिक्चर्स बनी हुई हैं उनसे बच्चों को मैच करने के लिए दिया जाता है। मेंटल मैथ में इस तरह के क्वेश्चंस भी बच्चों को करने के लिए दिए जाते हैं। इस तरह की एक्टिविटी भी आप बच्चों की एक्टिविटी शीट्स में इंक्लूड कर सकते हैं। पैटर्न्स देखकर उन्हें सेम पिक्चर से मैच करना है, तो इस तरह से आप बच्चों को करने के लिए दे सकते हैं। Here is the next question, write the table of 0, 1 and 2। यहाँ पर मैंने 0, 1 एंड 2 का टेबल लिखने के लिए दिया है। आप भी अगर बच्चों को मल्टीप्लिकेशन से इंट्रोड्यूस कर रहे हैं एंड बच्चों को टेबल लर्न करा रहे हैं तो आप इस तरह से बच्चों को लिखने के लिए दे सकते हैं। 0 एंड 1 का टेबल बच्चे इजीली लर्न कर लेते हैं क्योंकि 0 का किसी भी नंबर में मल्टीप्लिकेशन आंसर 0 ही होता है। 1 का किसी भी नंबर में मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो सेम नंबर ही आता है। जैसे 1 इंटू फाइव करा तो 5 ही आंसर आएगा। एंड 2 का टेबल भी बच्चे इजीली लर्न कर लेते हैं। आप इस तरह से बच्चों को लिखने के लिए दें एंड इसकी ही आप ओरल प्रैक्टिस भी कराएं। जैसे two one are two, two two are four, two three are six, two four are eight. तो इस तरह से आप बच्चों को प्रैक्टिस कराएं तो इससे बच्चे इजीली लर्न कर लेंगे। एंड जब आप ओरल प्रैक्टिस कराएंगे तो बच्चे बहुत जल्दी टेबल्स लर्न कर लेंगे। तो आप इस तरह से बच्चों को इनिशियल स्टेज में 0, 1 एंड 2 का टेबल बच्चों को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं एंड इस तरह से राइटिंग वर्क में लिखने के लिए दे सकते हैं। Here is the next question, solve the following in terms of repeated addition and multiplication. यहाँ पर मैंने कुछ पिक्चर्स बनाए हुए हैं। यहाँ पर बच्चों को रिपीटेड एडिशन में भी इसे सॉल्व करना है एंड मल्टीप्लिकेशन में भी सॉल्व करना है। यहाँ पर मैंने कुछ फेस बनाए हुए हैं, इन्हें रिपीटेड एडिशन में कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे यहाँ पर है 1 2, तो यहाँ पर लिखा 2 एंड यहाँ पर भी 2 है, सो 2 प्लस 2 इक्वल्स 4। अब इसे मल्टीप्लिकेशन में करेंगे। How many faces in each group, there are 2 faces in each group, तो यहाँ पर 2 लिखा। And how many number of groups, 1 and 2 group, so 2 multiply by 2 equals 4। Same ऐसे ही यहाँ पर स्टार बने हुए हैं, रिपीटेड एडिशन में करेंगे, सो 1 2 3 प्लस 1 2 3, सो 3 प्लस 3 इक्वल 6। अब इसे हम मल्टीप्लिकेशन में करेंगे। How many stars in each group, there are 3 stars in each group, so here comes 3। And how many number of groups, there are 2 groups, 3 multiply by 2 equal 6 और 3 टूज आर 6। यहाँ पर कुछ शेप्स बने हुए हैं, जैसे यहाँ पर है 4 हार्ट एंड यहाँ पर भी है 4, सो 4 प्लस 4 इक्वल्स 8। अब इसे हम मल्टीप्लिकेशन में करेंगे। हाउ मेनी हार्ट्स और shapes in each group, there are 4, so here is 4। And how many number of groups, there are 2 groups, so 2 multiply by 4 या 4 मल्टीप्लाई बाय 2 दोनों सेम ही होता है, 2 फोर आर 8।
यहाँ पर बटरफ्लाइज बनी हुई है, इन्हें रिपीटेड एडिशन में करेंगे। So three plus three plus three equals nine. In multiplication में कैसे करेंगे? How many number of butterfly in each group? There are three butterflies in each group, so here comes three. And how many number of groups? Three. So three multiply by three equals nine. आप इस तरह से बच्चों को रिपीटेड एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन करने के लिए दे सकते हैं। जब आप बच्चों को इस तरह से रिपीटेड एडिशन के साथ मल्टीप्लिकेशन लिखने के लिए देंगे या सॉल्व करने के लिए देंगे तो बच्चे बहुत जल्दी मल्टीप्लिकेशन लर्न कर लेते हैं। तो आप बच्चों को इसी तरह से कोई भी क्वेश्चन दें तो पहले उसे रिपीटेड एडिशन में सॉल्व करने के लिए दें एंड साथ में आप उसी क्वेश्चन को मल्टीप्लिकेशन में भी करने के लिए दें, जिससे बच्चे इजीली मल्टीप्लिकेशन लर्न कर लेते हैं। एंड इनिशियल स्टेज में आप इसी तरह से बच्चों को मल्टीप्लिकेशन से इंट्रोड्यूस करें। Here is the next question, solve the magic triangle puzzles. यहाँ पर मैंने Magic triangle में इलेवन सम वाली पजल दी है एंड यहाँ पर ट्वेल्व सम मैंने एम्प्टी पजल दी हुई थी। तो आप इस तरह से बच्चों को Magic triangle की पजल से भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी एक्टिविटी है एंड बच्चों की थिंकिंग पावर को इंक्रीज करती है। आप इस तरह की एक्टिविटीज़ बच्चों की एक्टिविटी शीट्स में जरूर इंक्लूड करें। तो आप इस तरह से बच्चों को Magic triangle पजल से भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जिसमें मैंने बताया कि किस तरह से आप बच्चों को इजीली Magic triangle सॉल्व करना सिखा सकते हैं। तो आप इस तरह की एक्टिविटीज़ भी बच्चों की एक्टिविटी शीट्स में इंक्लूड कर सकते हैं।
Here is the next
Next question, practice addition and subtraction. यहाँ पर मैंने एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। जब आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस करने के लिए देंगे एंड बच्चे जब इस तरह से रिवीजन करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तो बच्चे इजीली एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। क्योंकि जब बार बार प्रैक्टिस करते बच्चे तो उन्हें बहुत जल्दी लर्न हो जाता है एंड वो जल्दी एंड क्विक क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एडिशन करने के लिए दिया है, कैरी फॉरवर्ड मेथड के थ्रू एडिशन करना है, तो आप इस तरह से बच्चों को करने के लिए दे सकते हैं। एंड यहाँ पर नंबर बोरो करके सब्ट्रैक्शन करने के लिए मैंने दिया हुआ है। तो इस तरह से आप बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं एंड आप बच्चों को जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कराएंगे बच्चे उतने अच्छे से सॉल्व करना सीखेंगे। जैसे यहाँ पर लिखा है sixty six minus thirty eight, so हमें वंस में से वंस को माइनस करना है, सो सिक्स माइनस एट करना है। इट्स नॉट पॉसिबल क्योंकि six is smaller than eight, तो हमें यहाँ पर नंबर को बोरो करना है। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा नंबर नहीं लिखा है, जैसे सिक्सटीन यहाँ नहीं लिखा है। तो आप बच्चों को जब बार बार प्रैक्टिस कराएंगे तो बच्चे इन छोटी छोटी कैलकुलेशंस को अपने माइंड में ही सॉल्व कर लेंगे एंड वो सॉल्व करना सीखेंगे। तो आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस कराएं। आप जो भी टॉपिक पढ़ा रहे हैं, अगर आपने एडिशन पढ़ाया है तो आप एडिशन से रिलेटेड क्वेश्चंस बच्चों को सॉल्व करने के लिए दें। डेली बेसिस पे आप बच्चों को एडिशन से रिलेटेड क्वेश्चंस दें, जिससे बच्चों को अच्छे से एडिशन लर्न हो जाए। एंड सेम ऐसे ही अगर आपने सब्ट्रैक्शन पढ़ाया है तो उससे रिलेटेड भी आप बच्चे को क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए दें, जिससे बच्चों को उनकी अच्छे से प्रैक्टिस हो सके। इस तरह से आप बच्चों को Practice Worksheets बनाकर घर पर सॉल्व करने के लिए दे सकते हैं एंड बच्चों को ईजिली प्रैक्टिस करा सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर करना। हम मिलते हैं एक अच्छे से नए वीडियो के साथ। Till then bye bye, take care.